बात करते हैं समंदर में लगे ऐसी ट्राफिक जैम की जिसका असर भारत पर भी पढ़ रहा है दिल्ली से 4,300 किलोमिटर दूर इस तस्वीर का असर सीधा आपकी जेप पढ़ रहा है स्वेज नहर में तीन दिन से ये विशाल कायश शिप फसा हुआ है कारगो जहास के फसने से लाल सागर और भूमद्य सागर में ट्राफिक जैम लग गया है कई देशों में पेट्रोलियम पदार्थ के डिलिवरी देरी से हो रही है ट्राफिक जैम में कम से कम 10 कुरूट टैंकर फसे हैं जिन में 13 मिलियन बैरल कच्चा तेल लगा है कारगो फसने के बाद से कच्चे तेल की कीमतों में उच्छा लाया है स्वेज नहर में हर दिन 50 जहास व्यापार की आवाजा ही करते हैं दुनिया का 12 फीजदी व्यापार स्वेज नहर से होकर गुजरता है काफी मशकत के बाद भी जहास फसा हुआ है और बताया जा रहा है कि इसको निकालने में दो से तीन दिन और लग सकते हैं इस समस्य सेने पटने के लिए अगर कोई दूसरा रूट पकड़ा भी जाता है तो फिर मिडल इस्ट यॉरोप की यात्रा में 15 दिन और देरी हो जाएगी न पावंदी हो न कोई हद हो हो तो बस खुद बनाई सरहद हो ये मुहिम है पर्तों में छिपे हर सच के तलाश की सियासत पर रखी पहनी नजर और आख की खबरों के दुनिया में एक जिम्मेदार आवास की जर्म और जल्म के खिलाफ हर बेबस के लिए इंसाफ की जब कोई हद नहीं इंसामियत के लिए जजबात की जब कोई हद नहीं खुश्यू और खाब की तब कोई हद क्यूं हो नए नजर ये और बदलाव की तोड के हदों के ताले नए सपनों को पाले बांधे सबको एक धागे आपको रखे आगे ABP News